नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज के इस महा स्पेशल अंक में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एक नए सप्ताह का शुभारंभ हो चुका है। इस सप्ताह में आपके साथ क्या-क्या घटनाएं घटने वाली हैं, ये नहीं, आज आपके साथ क्या-क्या घटने वाली है, ये सारी जानकारी हम लेकर के हाजिर हैं। और साथ ही साथ हम ये बताएंगे कि आज क्या उपाय करके दिन को सफलता के मुहाने तक लेकर के जा सकते हैं। यह बात करेंगे हम आज के सक्सेस की की। साथ ही साथ एक और जानकारी, वो रहेगा भाग्याक्षर। तो आइए आरंभ करते हैं आज के ज्योतिष दिशा को। पंचांग माघ माह शुक्ल पक्ष दशमी, चंद्रमा वृषभ राशि में, नक्षत्र आज का कृतिका, योग रहेगा ब्रह्म, तदनुसार दिनांक 3 फरवरी, दिन सोमवार। सोमवार को राहुकाल का समय होता है सुबह 7:30 से लेकर के 9 तक। राहुकाल अशुभ समय होता है, जिसमें किसी भी नए और शुभ काम का शुभारंभ मना किया जाता है। गुलिकाल दोपहर 1:30 बजे से लेकर के 3 बजे तक सारे काम बन जाते हैं, जो चाहे सब कुछ किया जा सकता है। शुरुआत करते हैं अब आज मेष से लेकर के मीन तक के राशिफल की भविष्यवाणी की। मेष राशि, दिन जबरदस्त उछाल वाला रहेगा, हर प्रकार से लाभ के अवसर बनेंगे। आज मन आपका प्रसन्न रहेगा, पुरानी समस्याओं का अंत हो जाएगा, पढ़ाई में मन लगेगा, व्यापार जबरदस्त है। आज धन की स्थिति बहुत सकारात्मक रहेगी, बहुत पॉजिटिव फील करेंगे, दोस्तों का साथ मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, सरकारी क्षेत्र में तो बेहतरीन फल मिलने वाला है। दाम्पत्य जीवन में उठापटक प्लस माइनस थोड़ा बहुत चलता रहेगा, लेकिन love life up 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 super. आज शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य जबरदस्त है आज, दवाओं का सेवन खत्म हो जाएगा, दवाओं पर अपना नियंत्रण रहेगा, लाभ के बड़े अवसर मिलेंगे, परेशानियों का अंत होगा। मेष राशि, स्वास्थ्य अच्छा है। उपाय क्या करना चाहिए? आज हरी सब्जी किसी जरूरतमंद को जरूर दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है, ज्यादा इधर की उधर नहीं करना है। काला रंग शुभ है, 67% का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, दिन अच्छा रहेगा, रुके कार्य आपके बन जाएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, व्यापार रुक सकता है, धन के हानि की संभावना है, व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ लॉस हो सकता है। आज स्वास्थ्य अच्छा होगा तो प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे।
बॉस प्रसन्न रहेंगे, टीचर्स का साथ मिलेगा, कोई बड़ी परेशानी का अंत हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए समय अनुकूल रहेगा आज। आज गवर्नमेंट सेक्टर के लिए परेशानियों का सबब बन करके कोई अपना ही सगा लेकर के आ जाएगा। धन के हानि की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में बॉस के साथ विवाद हो सकता है आज। आज किसी काम के अधूरे होने से आप पर आरोप लग सकता है। दाम्पत्य जीवन लाभ के अवसर बनेंगे। पति पत्नी के बीच तनाव समाप्त हो जाएगा। पति पत्नी के बीच मोहब्बत हिलोरे मारेंगी। आज के दिन लव लाइफ उछाल वाला है। वो कैसे? दिन अच्छा रहेगा। आज डेट पे जा सकते हैं, शादी की चर्चा कर सकते हैं। वृषभ राशि दिनांक 3 फरवरी दिन सोमवार। उपाय क्या करना चाहिए? आज का दिन बेहतर करने के लिए <clears throat> वृषभ राशि वालों को एक छोटी इलायची ले जाकर किसी पौधे के नीचे डाल देना चाहिए। क्या नहीं करना है? आज ज्यादा किसी दूसरे पर भरोसा नहीं करना है। नीला रंग शुभ है। बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, समय अनुकूल रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा, शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाएं दूर होंगी। शिक्षा क्षेत्र में आज तनाव की स्थिति समाप्त हो जाएगी। आज का दिन व्यापार के लिए अनुकूल रहेगा। व्यापार में लाभ के अवसर बनेंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, नया वेंचर शुरू कर सकते हैं। मिथुन राशि 3 फरवरी सोमवार दिन प्राइवेट सेक्टर वाहन का सुख मिलेगा, जमीन जायदाद की विवाद से मुक्ति मिलेगी, शादी की बात फाइनल हो सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में आज कुछ परेशानियां शुरू होने जा रही हैं। सरकारी क्षेत्र वालों को आज बहुत सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। दाम्पत्य जीवन अवसर अद्भुत है। किसी परेशानी से बाहर निकलने में आज बहुत मदद मिलेगी। आज का दिन आपके लिए तनाव को खत्म करने का है। दाम्पत्य जीवन में आज आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की भी चांसेस हैं। दाम्पत्य जीवन के बाद लव लाइफ की चर्चा करें तो आज डेट पर जाना मुश्किल हो सकता है। आज कोई आपको परेशान करने की नीयत से आपकी लव लाइफ में सेंध लगाने की कोशिश करेगा। मिथुन राशि वालों को सावधान रहने की आवश्यकता है। मिथुन राशि 3 फरवरी स्वास्थ्य, स्किन की प्रॉब्लम, बुखार की समस्या, माइग्रेन, सरदर्द और भारीपन की शिकायत रहेगी। उपाय क्या करना चाहिए मिथुन राशि वालों को? एक चुटकी नमक किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज ज्यादा उछल कूद नहीं करना है। आपके साथ कोई मेजर परेशानी नहीं तो हो सकती, मतलब किसी और के कामों में हस्तक्षेप करना, इंटरफेरेंस करना, उछल कूद कहते हैं। ग्रे कलर शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, थोड़ी सी मुश्किल समय में आप चल रहे हैं, लेकिन फिर भी सब कुछ मैनेज कर ले जाएंगे। पढ़ाई हो जाएगी, व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में आज दिक्कत नहीं आएगी। विदेश से शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें हैं आज, नौकरी में बाधाएं आ रही हैं, कोई षड्यंत्र हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में वाहन का सुख, शादी की बात फाइनल हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा। आज बाहर बैठ करके मिलजुल कर मसले का हल निकालेंगे। लव लाइफ टफ रहेगा, रिश्ते में तलखी आएगी, विवाद बढ़ेगा, विश्वास कम होगा। स्वास्थ्य, हार्ट की प्रॉब्लम, सोल्जर्स में पेन, नेक की प्रॉब्लम हो सकती है। कर्क राशि, उपाय क्या करना चाहिए? आज का दिन बेहतर करना है। सात गेहूं के दाने ले जाकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? ज्यादा किसी पर भरोसा नहीं दिखाना है। आसमानी रंग शुभ है, छियासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। सिंह राशि, अच्छा समय है, नुकसान से बाहर निकलेंगे, मानसिक शांति मिलेगी, परेशानियों का अंत होगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। सिंह राशि, व्यापार शुभ है, बिजनेस में प्रमोशन के चांसेज हैं। आज नया व्यापार आरंभ कर सकते हैं। दिनांक 3 फरवरी को प्राइवेट सेक्टर में दिक्कत है। आज बॉस के साथ विवाद की स्थिति आएगी, कुछ मानसिक अशांति हो सकती है। आज परेशानियां बढ़ रही हैं। सिंह राशि, गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोशन हो सकता है आज। मनचाहे स्थानांतरण के लिए पैरवी करवा सकते हैं। आप पर परेशानियों का तुरंत समय सीमा खत्म हो रहा है। सिंह राशि, लव लाइफ, समय अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन में भी प्रभाव आपका बना रहेगा, रिश्ते में मधुरता रहेगी। लव लाइफ में आज डेट पे जा सकते हैं, शादी की चर्चा कर सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए आज दोनों पर्सनल लाइफ बेहतरीन है, शादीशुदा भी, लव लाइफ भी। स्वास्थ्य के मामले में दिन थोड़ा सा प्रतिकूलता लेकर के आएगा। हेल्थ वाइज परेशानियां खत्म होंगी। कुछ समस्याएं थी जिनका हल अपने आप निकल आएगा। सिंह राशि, उपाय क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि सिंह है, आज किसी जरूरतमंद को कुछ मिठाई और रोटी उपहार दे दीजिएगा, दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? किसी पर भी गुस्सा नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
कन्या राशि, समस्याओं के साथ आज समाधान स्वतः आ रहा है। परेशानियां खुद खत्म हो जाएंगी। पढ़ाई में मन लगेगा। कहीं बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम मित्रों के साथ बन सकता है। व्यापार कुछ नुकसान लेकर के आएगा। बिजनेस में कुछ परेशानी आ सकती है। आज धन आपका फंस सकता है। नए बिजनेस के लिए प्लान अभी छोड़ दीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख मिलेगा, मानसिक शांति मिलेगी। हर प्रकार से, हर लिहाज से आपके साथ धन की स्थिति मुश्किल पैदा करेगी। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए अनुकूलता आएगी। नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। जमीन जायदाद का लाभ मिलेगा। आज कन्या राशि वालों के लिए 3 फरवरी दिन सोमवार को दाम्पत्य जीवन लाभ के अवसर दे रहा है। संतान का सुख मिलेगा। आज घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। रिश्ते में प्रगाढ़ता आएगी, गहराई आएगी, फीलिंग्स शेयर होंगी। आज लव लाइफ टफ रहेगा। सेपरेशन के चांसेस रहेंगे। कन्या राशि वाले उलझन में फंस सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए आज का दिन उदर रोग, पेट की दिक्कत, गैस की प्रॉब्लम और बदहजमी की शिकायत रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज बजरंग बली का ध्यान करें। लाल देह लाली लसैं अरुधर लाल लंगूर, वज्र देह दानव दलन, जय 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 कपिसूर। जय जय बजरंग बली, पवन सुत हनुमान की जय। कन्या राशि क्या नहीं करना है आज? आज ब्लैक कलर अवॉइड करना है। लाल रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, वाह क्या दिन है आज। मन खूब प्रसन्न रहेगा। रुके कार्य बन जाएंगे। वृषभ के चंद्रमा का लाभ शिक्षा क्षेत्र में दिखाई देगा। रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार आज टफ रहेगा, धन आपका फंस सकता है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी। वाहन सुख मिलेगा, आज वाहन बदल सकते हैं। नई जगह जॉब स्विचिंग के लिए भी दिन अच्छा है। कारपोरेट सेक्टर वालों के लिए आज कुछ खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज बाधाएं आएंगी। कोई षड्यंत्र आपके विरुद्ध सिद्ध हो जाएगा। आज परेशान हो सकते हैं। आज का दिन आपके लिए देखा जाए तो बहुत अच्छा नहीं है। दाम्पत्य जीवन में भी कुछ परेशानी अचानक से बढ़ेगी और मानसिक अशांति देखी जाएगी। वृश्चिक राशि, आज का दिन धन की स्थिति लव लाइफ में आएगी। पैसा खूब आएगा। आज का दिन लव लाइफ थोड़ा सा डिस्टर्ब रहेगा, लेकिन शाम आते आते उपहारों का आदान प्रदान होकर के रिश्ते में नई संजीवनी डाल दी जाएगी। आजकल संजीवनी उपहारों से भी होता है। तुला राशि, क्या उपाय करना चाहिए आज? भोलेनाथ का ध्यान करिएगा। कुछ शिवलिंग पर कच्चा दूध, जल आदि अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है?
आज किसी बड़े को जवाब नहीं देना है। ऑरेंज कलर शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, कुछ असहज रहेंगे, मानसिक परेशानी हो सकती है, मन थोड़ा सा व्यथित और चिंतित हो सकता है। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत दूर हो जाएगी। पढ़ाई में थी मानसिक दिक्कत, यहाँ भी दिक्कत दूर हो रही है। आज हर लिहाज से शुभ दिन रहेगा। व्यापार जबरदस्त पैसा देगा आज, बिजनेस में कोई समस्या नहीं आएगी। वृश्चिक राशि, प्राइवेट सेक्टर, दिन अच्छा है, मंगलकारी है, लाभ के अवसर बन रहे हैं, मानसिक परेशानियां दूर हो रही हैं, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। वृश्चिक राशि, आज का दिन आपके लिए शुभ और उत्तम फलदायक है। चिंता दूर करिएगा, हर लिहाज से आप पर सब कुछ सकारात्मक और शुभ होगा। वृश्चिक राशि, उपाय क्या करना चाहिए? लव लाइफ में जैसे दूर हुई हैं चिंताएं, स्वास्थ्य में भी दूर होंगी। डायबिटीज आज सिमिलर रहेगा, बराबर रहेगा, समांतर रहेगा, बिल्कुल समान जैसे होना चाहिए। लव लाइफ वहां भी समान था, यहां भी समान हो गया। उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी बुजुर्ग को कुछ धन, दवा, फल, जूस आदि पौष्टिक आहार दे सकते हैं। क्या नहीं करना है? आज वृश्चिक राशि वालों को दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। पीला रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, कुछ उलझने बढ़ रही हैं, थोड़ा सा अपने आप को सावधान रखने की आवश्यकता है। धनुराशि, लाभ के अवसर बनेंगे। धनुराशि, शिक्षा क्षेत्र में लाभ होगा, व्यापार में लाभ होगा, प्राइवेट सेक्टर में हानि की संभावना है, कोई मित्र धोखा दे सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए वाहन का सुख रहेगा आज, रिश्ते में मधुरता रहेगी, बॉस के साथ प्रसन्नता रहेगी। आज दाम्पत्य जीवन धनुराशि दिनांक 3 फरवरी, प्रसन्न चेहरा हर किसी का मन मोह लेगा। पति पत्नी के बीच तनाव खत्म होगा। आज कुछ नया शुरू कर सकते हैं। लव लाइफ में आज डेट पर जा सकते हैं, शादी की चर्चा हो सकती है, मानसिक शांति मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज कुछ परेशानियां हैं। हेल्थ वाइज लीवर और किडनी से संबंधित परेशानी हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज के दिन दिन को बेहतर करने के लिए इन दोनों अंगुलियों को, रिंग फिंगर और थंब को ऐसे करके उल्टे हाथ की, लेफ्ट हैंड की, ऐसे करके रिंग और थंब को मस्तक को छूना है और एक बार ओम का जाप करना है। क्या नहीं करना चाहिए? आज धनु राशि वालों को दूसरे पर गुस्सा नहीं करना है। नीला रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। दिनांक 3 फरवरी मकर राशि, पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में दबदबा कायम है, ये धम धम धम। मकर राशि के विद्यार्थी आज 3 फरवरी को खूब मन लगाकर पढ़ेंगे, टीचर्स भी आपसे खुश रहेंगे। लेकिन व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल नहीं है, बिजनेस में कुछ समस्याएं आ सकती है। व्यापार में आपका प्रभाव अशांत दिखाई देता है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर अद्भुत है। प्राइवेट सेक्टर में समस्या नहीं रहेगी। कुछ बहुत बड़ा काम आपका होने जा रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज कुछ परेशानी की स्थिति आ सकती है। कुछ असहज महसूस करेंगे। कार्य क्षेत्र में बॉस के साथ तनाव की स्थिति आ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ते में मधुरता रहेगी, घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, विवादों से बाहर निकलने में कोई दोस्त मदद करेगा। मकर राशि, लव लाइफ थोड़ी सी नोकझोंक की संभावना है। आज मकर राशि की लड़कियों को सहनशील होना चाहिए। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम और लीवर की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है? कच्चा चावल कहीं जरूरतमंद को दीजिएगा। क्या नहीं करना है? मां को आज पलट कर जवाब नहीं देना है। सफेद रंग शुभ है। 61% का भाग्य आपके साथ है। kumb राशि, दिनांक 3 फरवरी, दिन सोमवार, अच्छा दिन है। रुके कार्य बन जाएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आज टीचर्स खुश रहेंगे। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में नया निवेश किया जा सकता है, फैलाव की स्थिति बन रही है। प्राइवेट सेक्टर वाहन से चोट आदि की संभावना है। बैक की प्रॉब्लम परेशान करेगी, घुटने से परेशान रहेंगे। kumb राशि, प्राइवेट सेक्टर आज दिन अच्छा है कार्य क्षेत्र में, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में आज प्रमोशन है। दिन बहुत मंगलकारी है, खूब खुश खुश रहेंगे, चिंता दूर हो जाएगी, आंतरिक रूप से प्रसन्न रहेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आज? जैसे लव लाइफ, मैरिड लाइफ बेहतर है, वैसे स्वास्थ्य में भी आज बेहतरी दिखाई देती है। ऑपरेशन सक्सेसफुल रहेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए? छोटे बच्चों को आज कुछ खाने पीने की वस्तु दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? किसी के सामने अपने आप को नीचा नहीं दिखाना है। ब्राउन कलर शुभ, 64% का भाग्य आपके साथ। अंतिम राशि मीन, कुछ अशांत रहेंगे, अच्छा नहीं लगेगा, परहेज रहेगा, कुछ व्यापार प्रभावित होगा, प्राइवेट सेक्टर प्रभावित होगा, शिक्षा प्रभावित होगी। आज इन तीनों क्षेत्रों में आप उलझे रहेंगे। विद्यार्थी हैं मीन राशि के तो पढ़ाई में मन कम लग रहा है, किसी से डांट वांट खाने की भी संभावना है, कोई समझ नहीं पाएगा।
बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बन चुके हैं तो उसमें भी दिक्कत आ सकती है। व्यापार में आज धन फंस सकता है और प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज कोर्ट कचहरी के चक्करों में उलझेंगे आज। तो ये तीनों क्षेत्र मीन राशि वालों के प्रभावित है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर दोपहर के बाद कुछ हद तक सामान्य हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज का दिन वाहन सुख और रुके कार्य की पूर्ति करने वाला है। मीन राशि, आपके लिए आज कुछ ऐसा भी संभव हो सकता है जो कहीं ना कहीं परेशान कर रहा था, लेकिन लव लाइफ में आते आते और मैरिड लाइफ आते आते ठीक कर रहा है। तो इन दोनों क्षेत्रों में आपको आज सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी। पैचअप की संभावना है, विवादों से मुक्ति मिलेगी, उपहार के आदान प्रदान की संभावनाएं बनती हैं। घूमने टहलने का कार्यक्रम लव लाइफ में ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, मतलब थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे आप। मीन राशि, उपाय क्या करना चाहिए? शिवालय में कच्चा दूध स्टील के पात्र से अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना आज, किसी से अकड़ के बात नहीं करनी है। बैंगनी रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। तो ये तो रहा भैया राशियों का हाल मेष से लेकर के मीन तक। आज दिनांक 3 फरवरी, आज और अभी हम कलकत्ता में हैं दोपहर तक। आज भी अगर कोई मिलना चाहे तो फटाक से जल्दी से कलकत्ता अपॉइंटमेंट लिख करके मैसेज कर दे, एक दो अपॉइंटमेंट तो हो ही जाएगा आज भी, तो मिल सकते हैं आज, जल्दी करिएगा। और कल से आप 4 तारीख से, दिनांक 4 फरवरी से हमसे आप गाज़ियाबाद मुलाकात कर सकते हैं। गाज़ियाबाद अपॉइंटमेंट लिख के भेज दीजिएगा। 14-15 फरवरी पटना और 16-17 फरवरी रांची, ये जगह है जहाँ पर आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। मेष से लेकर के मीन तक आइए जानते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, ता अक्षर वृषभ, चा मिथुन, धा अक्षर कर्क, टा सिंह, डा अक्षर कन्या, गा तुला, फा अक्षर वृश्चिक, भा धनु, का अक्षर मकर, छोटा आ kumb, छोटा ऊ अक्षर मीन, छोटा आ। ये आपका शुभ भाग्याक्षर है। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना है और 24 घंटे के लिए अपने पास रख लीजिएगा। बस इतना सा करिएगा। बढ़ते आगे और चलते चलते जानते हैं आज का सक्सेस की।
उल्टे हाथ की छोटी अंगुली से, this one, left hand के लिटिल फिंगर से उल्टा पांव, ऊपरी हिस्सा, पंजे का ऊपरी सतह, लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर से छूना है और फिर अपने घर पे, अपने घर से अपने काम के लिए प्रस्थान करना है। बहुत आभार आप लोगों का प्यार बनाए रखने के लिए। और बहुत जल्दी कुछ कोर्सेज के विषय में भी हम आरंभ करेंगे ज्योतिष के, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे आप लोगों से। आप लोग बहुत चाहते हैं कि हम ज्योतिष को सिखाएं, तो उसके लिए भी कुछ ऐसी व्यवस्था में हम लगे हुए हैं। बहुत आभार आप लोगों का प्यार बनाए रखने के लिए। ये मोहब्बत इसी तरह से हमारे साथ बनाए रखिएगा। हर रोज़ एक बार फिर से आप हम पचास हज़ार की संख्या क्रॉस कर रहे हैं। पचास हज़ार लोग डेली इस राशिफल से जुड़ते हैं, जिसे आप पचास लाख कर सकते हैं और सिर्फ आप कर सकते हैं। बस एक आग्रह मैं करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल से कुछ लाभ ले रहे हैं तो प्लीज़ आप कार्यक्रम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर किया करिए। विभिन्न सोशल साइट्स पर एक व्यक्ति एक लोगों को अगर शेयर करेगा तो भी अपना काम बन जाएगा और हम उस लेवल तक पहुंच सकेंगे जहां हम डिज़र्व करते हैं। हम माने आप और हम मिलकर। तो ये मेरा प्रमोशन नहीं है, प्रमोशन तो आपका होता है। बस शर्म ना करिए। कुछ लोग ज्योतिष के कार्यक्रम शेयर करने में लजा जाते हैं, लज्जा आती है कि लोग क्या कहेंगे। ये ये विज्ञान है, इसको मैंने कितनी बार कहा है कि बहुत विशिष्ट ज्ञान है ये। इसको अंधविश्वास या किसी और चीज़ से जोड़ना ये निरा बेवकूफ़ी है। तो आप लोग दबा के शेयर करिएगा। और हाँ, आज ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में एक विषय हमने लिया है कि सोने से पहले ओम क्लीं बोलना क्या फल देगा। शुक्रिया, धन्यवाद प्यार बनाए रखने के लिए। मुलाकात करते हैं कल से गाजियाबाद में। नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे।